बारत ने मोहाली टेस्ट मैच को जीत लिया है और ये एक अतिहासिक जीत है तीसरे टेस्ट मैच में शांदार खेलका प्रदर्शन करते हुए भारत ने आठ विकेट से मैच अपने नाम कर लिया है इंग्लेंड मेच बाइन टीम के सामने 103 रनों का लक्ष रखा था जिसे पूरा करने में भारत ने केबल दो विकेट गवाए 103 रनों के आसान लक्ष का पीछा करने उतरी मेच बाइन टीम ने 7 रन के स्कोर पर अपना पहला विकेट गवा दिया था मुरली विजय बिना खाता खोले वॉक्स का शिकार बने जिसके बाद पार्थिव और पुजारा के बीच हुई 96 रनों की साज़ेदारी टीम इंडिया को जीत के करीम ले गई लेकिन पुजारा के रूप में भारत का दूसरा विकेट रूट ने लबका पटेर 17 रन और विराट कोली 6 रन बना कर नाबाद रहे रवीन जडेजा को उनके आल राउंड प्रडर्शन के लिए मैन आफ दा मैच चुना गया इस जीत के साथ ही भारत ने सिरीज में 2 शूनिकी बढ़त बना ली है अगला मुकाबला मुंबई में 8 से 12 दिसंबर की बीच खेला जाएगा इसके पहले चौते दिन लंच के बाद भारत ने इंगलेंड की दूसरी पारी को 236 रन पर समेट दिया था चांदार प्रदर्शन करते हुए भारत ने इंगलेंड पर 207 से बढ़त बना ली है और देखना अब ये होगा कि मुंबई में होने वाले अगले मुकाबले में भारती टीम क्या करिश्मा दिखाती है दिखते रहिए डिबी लाइफ